हाय क्लास 9, कैसे हो मेरे जिगर के छल्लो, मजा मा? Let me know in the comment section. वैसे एक बहुत कॉमन कमेंट आप लोग का मुझे पढ़ने को मिल रहा है कि भैया हमारे term 1 के एग्जाम्स खत्म हो गए हैं, अब हमें टर्म 2 की वीडियोस चाहिए। बिल्कुल मिलेंगी मेरे भाई, and I am promising you कि आज के बाद अब जितनी भी वीडियोस अपलोड होंगी वो सभी आपके टर्म 2 के सिलेबस से होंगी। And this is going to be the last video जो हम term 1 से डाल रहे हैं। वैसे इस चैप्टर को हमने एक महीने पहले स्टार्ट किया था, force and laws of motion. This is going to be the second part of that chapter. हमने फर्स्ट पार्ट में पूरे चैप्टर का बेसिक इंट्रो पढ़ा था, हमने फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन पढ़ा था, हमने इनर्शिया क्या होता है ये सारी चीजें पढ़ी थी। एंड अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है ना तो ऊपर टच करके आप ये वीडियो देख सकते हो। नाउ अच्छा एक बात बताओ मुझे कि आपने टेबल टेनिस कभी देखा है खेलते हुए या खुद खेला हो? तो जो टेबल टेनिस का बॉल होता है ना, अगर किसी प्लेयर को लग भी जाता है तो उसको उतना ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि बॉल छोटी होती है, हल्की होती है, प्लेयर को कुछ फर्क नहीं पड़ता है। बट वहीं पर अगर क्रिकेट बॉल हो तो, अगर क्रिकेट बॉल किसी को लग जाए तो क्या होता है आपको पता है, इंसान की डेथ भी हो सकती है। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर थे ह्यूज फिलिप्स, बॉल लगने से उनकी डेथ हो गई। तो ऐसा क्यों है मेरे भाई, क्रिकेट की बॉल लगने से डेथ हो जाती है, टेबल टेनिस की बॉल लगने से कुछ फर्क ही नहीं पड़ता, क्यों? एक चीज और आपने नोटिस करी होगी, हम सभी बचपन में किसी ना किसी बाउंड्री से जरूर जंप करते हैं, चाहे आम चुराने गए हो, चाहे गन्ना चुराने गए हो, कुछ भी करने गए हो, हम बाउंड्री से जंप करते हैं। जब हम बाउंड्री से जंप करते हैं तुमने देखा होगा कि भाई जैसे जमीन पर पहुँचते हैं ना तो एक झटका आता है। क्यों होता है ऐसा? This is going to be the video जहाँ पर हम ऐसे सभी फैक्ट्स को रिवील करेंगे न्यूटन के सेकंड लॉ और third law of motion. So Hey everyone, this is your host and mentor Prem Pandey, welcoming you all to another exciting video of Educational Hix. शुरू करें, let's get started. Hi class 9, this is your Prem Bhaiya welcoming you all to your own YouTube channel Educational Hix. Class 9th Chapter 9 Force and Laws of Motion पढ़ने वाले हैं। Force and Laws of Motion का फर्स्ट पार्ट हमने ऑलरेडी बहुत पहले अपलोड कर रखा है, आपने उस वीडियो को जरूर देखा होगा। हमें स्टार्ट करना है सेकेंड लॉ ऑफ मोशन से। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि भाई सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है क्या एक्चुअल में, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन को डिराइव कैसे करते हैं, सेकेंड लॉ ऑफ मोशन हमारी एवरीडे लाइफ में, तुम्हें प्रैक्टिकल एक्टिविटी करके दिखाऊँगा कि कैसे हमारी डे टू डे लाइफ में सेकेंड लॉ ऑफ मोशन काम करता है, कहां काम करता है, ठीक है। इसके अलावा हम सेकंड लॉ ऑफ मोशन पर बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स भी करेंगे। तो इस वीडियो में आपको सेकंड लॉ ऑफ मोशन को बिल्कुल अच्छे से समझ लेना है। चलो स्टार्ट करते हैं। सेकंड लॉ ऑफ मोशन है क्या, इसके पहले हम जानेंगे कि फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन में हमने क्या पढ़ा था। The first law of motion indicates that when an unbalanced external force acts on an object, its velocity changes. कह रहा है कि भाई ये आपको पता है कि मान लो कोई भी चीज है, for example this is cycle, ये साइकिल है, ठीक है। अब इस साइकिल पर अगर हम अनबैलेंस्ड एक्सटर्नल फोर्स लगाएँगे तो क्या होगा, इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी बदल जाएगी। मान लो ये साइकिल धीरे-धीरे चल रही है, किसी ने आके साइकिल को धक्का दे दिया, ऑब्वियसली इस साइकिल की वेलोसिटी यानी स्पीड बढ़ जाएगी। और आपको पता है कि स्पीड अगर किसी चीज की बढ़ती है या घटती है तो हम उसको क्या कहते हैं, एक्सेलरेशन कहते हैं। तो हमने ये फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन में ऑलरेडी पढ़ लिया है। We would now like to study how the acceleration of an object depends on the force applied to it and how we measure a force. अब कह रहा है कि भाई अब हम सेकेंड लॉ ऑफ मोशन में क्या पढ़ेंगे, हम ये पढ़ेंगे कि कोई भी ऑब्जेक्ट जब एक्सेलरेट करता है, कोई भी ऑब्जेक्ट जब अपनी स्पीड घटाता है या बढ़ाता है, ये चीज हमें पता है कि फोर्स की वजह से होता है। हम फोर्स लगाते हैं तभी तो कोई ऑब्जेक्ट अपनी स्पीड घटाता है बढ़ाता है, हम जानते हैं। लेकिन कैसे, कैसे फोर्स लगाने से एक्सेलरेशन चेंज हो जाता है, ये हमें सेकंड लॉ ऑफ मोशन बताएगा। इसके साथ साथ ये भी बताएगा कि भाई हम जितनी फोर्स लगा रहे हैं हम उसको गिन भी सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। कैसे, ये न्यूटन चचा ने बताया है अपने सेकंड लॉ ऑफ मोशन में। आगे जानने से पहले हम कुछ एवरीडे लाइफ के एग्जांपल्स लेंगे। Let us recount observations from our everyday life. हम, अ, अपने डे टू डे लाइफ में सेकंड लॉ ऑफ मोशन का कहां यूज होता है उसको मैं आपको दिखाता हूं। During the game of table tennis, if the ball hits a player, it does not hurt him. तुमने टेबल टेनिस का मैच तो देखा ही होगा, टीवी में देखा होगा। टेबल टेनिस की बॉल बहुत छोटी होती है, अगर वो बॉल किसी प्लेयर को लग भी जाती है तो उस प्लेयर को चोट नहीं लगती। वहीं पर दूसरी तरफ when a fast moving cricket ball hits the spectator, तुमने देखा होगा कि भाई अगर कोई भी प्लेयर सिक्स मारता है और वो बॉल जाकर, अ, स्टेडियम के बाहर अगर कोई देख रहा है मैच को तो उसको अगर लग गई तो क्या होगा, इट मे हर्ट हिम। कभी आपने देखा होगा कि भाई कैच पकड़ते हुए किसी स्पेक्टेटर की उंगली टूट गई, किसी का सर फूट गया, तो ऐसा क्यों होता है? क्रिकेट बॉल, क्रिकेट बॉल के लगने से चोट लगती है, टेबल टेनिस की बॉल लगने से चोट नहीं लगती, दोनों बॉल ही हैं, फर्क क्या है बताऊँगा, मैं बताऊँगा। इससे एक और एग्जांपल देखते हैं कि a truck at rest does not require any attention when parked along a road side. हम जानते हैं कि भाई अगर कोई ट्रक है, अगर वो ट्रक कहीं पर भी खड़ी है तो कोई भी उस पर ध्यान नहीं देगा, लेकिन अगर वही ट्रक चल रही है even at speeds as slow as 5 metre per second, अगर वो ट्रक जो खड़ी है, अगर वो ट्रक चलने लगे, बहुत कम स्पीड से भी अगर वो चल रही है, मान लो 5 मीटर पर सेकेंड उसकी स्पीड है, अगर इस स्पीड से भी वो चल रही है ना, और ट्रक के सामने अगर कोई इंसान आ जाए ना, may kill a person standing in its path. हम जानते हैं कि ट्रक अगर खड़ी है तो भाई कोई जरूरत नहीं है, लोग उस पर ध्यान ही नहीं देते हैं। लेकिन अगर वही ट्रक चल रही है, थोड़ा स्पीड से भी चल रही है ना, और उसके सामने अगर कोई इंसान आता है तो वो ट्रक क्या करेगी, चाप के निकल जाएगी। ऐसा होता है ना, क्यों होता है? अच्छा एक और एग्जांपल लो, अ स्मॉल मास, एक बुलेट, बुलेट जानते हो, वो गोली के अंदर जो बुलेट भरते हैं वो बुलेट, ठीक है। तो जो बुलेट होती है ना वो बहुत हल्की होती है, मतलब बहुत कम वजन की होती है, लेकिन अगर उस बुलेट को किसी गन से फायर करते हैं हम तो होता क्या है कि सामने वाला इंसान टपक जाता है। ऐसा क्यों होता है? These observations suggest that the impact produced by the objects depend on their mass and velocity. हमने अभी तक जितने भी एग्जाम्पल लिए तो हमने इन चारों एग्जाम्पल्स में क्या देखा? हमने देखा कि भाई या तो किसी चीज का मास ज्यादा हो या किसी चीज का वेलोसिटी ज्यादा हो तभी फोर्स का फर्क पड़ता है। These observation suggest that the impact produced by the objects depends on the mass and velocity. मतलब कोई ऑब्जेक्ट कितना कितना एफेक्ट करेगा किसी चीज को, वो डिपेंड करता है कि उस ऑब्जेक्ट की वजन यानी वेट यानी मास कितना है और वो ऑब्जेक्ट कितनी स्पीड से चल रहा है। मान लो ट्रक है, ठीक है, मान लो ट्रक केवल दो किलो का हो जाए तो वो कितनी भी स्पीड से जाए किसी को चोट नहीं पहुंचाएगा। और यही किलो और यही ट्रक अगर 200 क्विंटल का हो गया तो, तो भाई ये थोड़ी भी स्पीड से चलेगी और उसके सामने कोई आ गया ना, खत्म है। तो मतलब हमने ये देखा कि कोई भी ऑब्जेक्ट किसी चीज पर जब फोर्स लगाती है तो वो डिपेंड करता है कि उस ऑब्जेक्ट का वजन कितना है। अगर वजन ज्यादा है फोर्स ज्यादा लगेगा, या अगर उस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी यानी स्पीड ज्यादा है तब भी फोर्स ज्यादा लगेगा, होता है ना। तो भाई ये चीज तो हमने समझ ली। Similarly if an object is to be accelerated, कह रहा है कि बिल्कुल इसी तरीके से अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड घटानी है, बढ़ानी है, तो हम क्या करेंगे, हम ग्रेटर फोर्स लगाएंगे, हम तेज फोर्स लगाएंगे, हम ज्यादा फोर्स लगाएंगे जिससे वो ऑब्जेक्ट थोड़ी तेज स्पीड से चल सके। अच्छा आप ही बताओ यार, आप किसी चीज को अगर बहुत ज्यादा ताकत लगाकर धक्का देते हो तो वो ऑब्जेक्ट बहुत तेज से जाती है, होता है कि नहीं? आप क्रिकेट बॉल को अपने बैट से बहुत ताकत लगाकर मार दो तो क्या होगा, वो बॉल की जो वेलोसिटी है, उस बॉल की जो स्पीड है वो बढ़ जाएगी। ऐसा ही तो होता है ना, बिल्कुल ऐसा ही होता है। In other words there appears to exist some quantity of importance that combines the object's mass and its velocity. भाई अब तक हमने जितनी भी एग्जांपल्स लिया है उन एग्जांपल्स में हमें यह पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं मास और वेलोसिटी का कोई कनेक्शन है। अगर किसी ऑब्जेक्ट का मास ज्यादा है, वेलोसिटी कम भी है, तो वो ऑब्जेक्ट ज्यादा फोर्स लगाएगी क्योंकि उसका वजन ज्यादा है। जैसे ट्रक वाले एग्जांपल में मैंने लिया कि भाई वेलोसिटी इसकी बहुत कम है लेकिन ट्रक काफी हैवी होती है ना, जिसकी वजह से वो किसी भी इंसान को मार सकती है। बुलेट वाले एग्जांपल में देख लो, बुलेट वाले एग्जांपल में बुलेट तो हैवी नहीं होती, उसका वजन बहुत ज्यादा नहीं होता है, लेकिन अगर गन से हम बुलेट को चलाते हैं तो वो बुलेट बहुत तेजी से जाती है, है कि नहीं? तो भाई तेजी से जाएगी तो वहां भी वो इंसान को मार सकती है। मतलब मास और वेलोसिटी का कहीं ना कहीं कोई कॉम्बिनेशन जरूर है, बिल्कुल है। One such property called momentum was introduced by Newton. Newton साहब ने ये चीज बहुत पहले जान ली थी और इसलिए उन्होंने मास और वेलोसिटी को कंबाइन करके एक यूनिट दे दी हमें, मोमेंटम। मोमेंटम का मतलब क्या होता है? मोमेंटम का मतलब होता है गति।
कोई चीज कितनी गति से चल रहा है। वेलोसिटी का मतलब भी यही होता है, वेलोसिटी का मतलब होता है वेग, ठीक है। अच्छा, वेलोसिटी और मोमेंटम में फर्क क्या है? देखो, मान लो कि एक, एक कार है, मान लो एक कार है और मान लो एक ट्रक है, ठीक है। ये कार भी 30 किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से चल रही है और ये ट्रक भी 30 किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से चल रही है। अब तुम बताओ कि किस ऑब्जेक्ट का मोमेंटम ज्यादा होगा? भाई मोमेंटम का मतलब क्या होता है? वजन, मास और वेलोसिटी दोनों मिलाकर मोमेंटम होता है। तो भाई जिस चीज का वजन ज्यादा होगा, ट्रक का वजन ज्यादा है इसलिए इसका मोमेंटम क्या होगा, ज्यादा होगा। दोनों की वेलोसिटी सेम है लेकिन मोमेंटम ट्रक का ज्यादा है क्योंकि ट्रक क्या है, थोड़ा सा वजनदार है, है कि नहीं। तो भाई ये न्यूटन ने हमें मोमेंटम के बारे में बताया, मोमेंटम से हमें किसी ऑब्जेक्ट की गति के बारे में पता चलता है, ठीक है। द मोमेंटम, मोमेंटम की डेफिनेशन भी है यहां पर देख लो। The momentum P of an object is defined as the product of its mass and velocity, that is P equal to mv। अगर हमें किसी भी ऑब्जेक्ट का मोमेंटम निकालना है, मान लो किसी क्वेश्चन में तुमसे कह दिया कि भाई फाइंड आउट द मोमेंटम, हाँ याद रखना मोमेंटम को हम P से डिनोट करते हैं, ठीक है। चलो मान लो किसी क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया कि भाई इस ऑब्जेक्ट का मोमेंटम निकालो, तो तुम्हें उस ऑब्जेक्ट का मास पता होना चाहिए, उस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी पता होनी चाहिए, मतलब वो ऑब्जेक्ट कितना वजनदार है और कितनी स्पीड से चल रहा है। अगर तुम्हें ये दोनों चीज पता है ना तो तुम मोमेंटम आसानी से निकाल लोगे। Momentum has both direction and magnitude, its direction is same as that of velocity. Momentum जो है हमारा ना, ये एक तरीके का वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि मोमेंटम के पास अपना डायरेक्शन भी है और मैग्नीट्यूड भी है। मोमेंटम किससे मिलके बना है? मास प्लस वेलोसिटी से। वेलोसिटी का मतलब क्या होता है? वेलोसिटी का मतलब अगर कोई ऑब्जेक्ट स्पीड से चल रही है और किसी डायरेक्शन में चल रही है, इसी को तो हम वेलोसिटी कहते हैं ना। भाई स्पीड और वेलोसिटी में बस इतना ही फर्क है कि स्पीड में डायरेक्शन पता नहीं होता लेकिन वेलोसिटी में हमें डायरेक्शन पता होता है, ठीक है। तो मोमेंटम क्या है? मोमेंटम भी बिल्कुल वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी है मतलब मोमेंटम के पास डायरेक्शन भी है, मैग्नीट्यूड है। मोमेंटम के पास किसका डायरेक्शन है भाई? जिस डायरेक्शन में हम फोर्स लगा रहे हैं, समझ जाओ मोमेंटम का डायरेक्शन वही है, ठीक है। और मैग्नीट्यूड भी है, मतलब हम किसी, किसी चीज पर हम ताकत लगा रहे हैं तो उसका मैग्नीट्यूड भी तो है ना, मास, मास, मास का मतलब क्या होता है? वजन। तो वजन किसी इंसान का 2 होगा, 4 होगा, 5 होगा, 8 होगा, तो यही मैग्नीट्यूड कहलाता है, ठीक है। तो इस मोमेंटम के पास मैग्नीट्यूड भी है और क्या है, डायरेक्शन भी है, इसलिए मोमेंटम हमारा क्या हो गया, वेक्टर क्वांटिटी हो गया। I think you got it, समझ में आ गया होगा, ठीक है। The SI unit of momentum is kilogram per metre second.
Since the application of unbalanced force brings a change in the velocity of the object, it is therefore clear that a force also produces the change of momentum. कह रहा है कि भाई ये हमारा जो मोमेंटम का एसआई यूनिट है वो क्या है? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। अच्छा, मास, किसी चीज के वजन को हम किलोग्राम में काउंट करते हैं, किसी चीज के वेलोसिटी को हम मीटर पर सेकेंड में काउंट करते हैं। तो भाई मोमेंटम क्या हो गया? किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। समझ में आया? यहां पे देखो सेकेंड का माइनस वन क्यों लिखा है, क्योंकि अगर हम मीटर पर सेकेंड कर देंगे ना तो ये माइनस वन नहीं प्लस वन होगा, और अगर पर नहीं लगाते हैं तो ये माइनस वन तुम कर सकते हो, ठीक है। तो मोमेंटम का एसआई यूनिट क्या रहेगा हमेशा याद रखना, मास मतलब वजन, हम किसी चीज के वजन को किलोग्राम में काउंट करते हैं और वेलोसिटी को हम मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो याद रखना kilogram metre per second is the SI unit of our momentum. अच्छा, आगे क्या कह रहा है? Since the application of unbalanced force brings a change in the velocity of an object. हम जानते हैं कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट पर, किसी भी ऑब्जेक्ट पर फोर्स लगाते हैं तो होगा क्या, उसकी वेलोसिटी बदल जाएगी, वो ऑब्जेक्ट या तो बहुत तेज से चलने लगेगा, या अगर हमने बहुत कम फोर्स लगाया है तो वो कम फोर्स से चलेगा, कम वेलोसिटी से चलेगा। मतलब हमने इतना तो जाना, अगर किसी चीज में हम ताकत लगाते हैं तो उसकी स्पीड बदल जाएगी, उसकी वेलोसिटी बदल जाएगी, वो या तो धीरे चलने लगेगा, वो या तो तेज चलने लगेगा। अच्छा, एग्जांपल देता हूं, मान लो आ, कोई क्रिकेट बॉल है, किसी बैट्समैन ने क्रिकेट बॉल को मारा, अब बॉल तुम्हारी तरफ आ रही है, जब तुम उसको पकड़ लोगे तो क्या होगा, वेलोसिटी बदल जाएगी ना। तुमने क्या किया, तुमने अनबैलेंस्ड फोर्स लगाया, तुमने जब उस बॉल को पकड़ा ना तो तुमने उस बॉल पर फोर्स लगाया, जिसकी वजह से उस बॉल की वेलोसिटी क्या हो गई, चेंज हो गई। It is therefore clear that a force also produces a change of momentum. अच्छा, हम फोर्स लगाने से वेलोसिटी बदलती है, हमने जाना अभी, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे ही मोमेंटम, जब वेलोसिटी बदलेगी तो मोमेंटम भी तो बदलेगा ना। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि भाई फोर्स जो है वो मोमेंटम को भी बदल सकता है। कैसे बदल सकता है? फोर्स को लगाने से वेलोसिटी बदलेगी, ठीक है। मान लो वेलोसिटी पहले एक रही हो, अब फोर्स लगा दिया तो वेलोसिटी हो सकता है चार हो जाए, ठीक है। और जब वेलोसिटी बदल गई तो मोमेंटम भी तो बदलेगा ना। मास में जब एक को मल्टीप्लाई करोगे और मास में जब चार को मल्टीप्लाई करोगे, फर्क नहीं है? बिल्कुल फर्क है यार, ये वाला कम मोमेंटम है, ये वाला ज्यादा मोमेंटम है, ठीक है। तो इसका मतलब यही हुआ ना कि फोर्स लगाने से मोमेंटम भी चेंज किया जा सकता है। जैसे हम फोर्स लगाकर किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी बदल सकते हैं, वैसे ही फोर्स लगाकर हम मोमेंटम भी बदल सकते हैं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Let us consider a situation in which a car with a dead battery is to be pushed along a straight road to give it a speed of 1 meter per second which is sufficient to start his engine. कह रहा है कि चलो अच्छा एक एग्जांपल लेते हैं, एक ऐसा सिचुएशन लेते हैं जिसमें एक कार है, ठीक है, और इस कार की जो बैटरी है वो खत्म हो चुकी है, ये कार स्टार्ट नहीं हो रही है। वो, वो होता है ना, हम सेल्फ मारते कुछ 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 स्टार्ट नहीं होती है, है होता है ना ऐसा कार के साथ, बाइक के साथ, जब बाइक ठंडी पड़ जाती है तो होता है ना तुम सेल्फ मारते रहो मारते रहो, बाइक स्टार्ट ही नहीं होती है। बिल्कुल ऐसे ही एक कार है जिसकी बैटरी खत्म है और वो स्टार्ट नहीं हो रही है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें धक्का लगाना पड़ेगा और उस, उस कार को धक्का लगा के कम से कम 1 मीटर पर सेकंड की स्पीड से चलाना पड़ेगा, तभी इस कार की इंजन स्टार्ट होगी। समझ में आया? समझ में क्या आया भाई, एक कार है, उसकी बैटरी खत्म हो गई है, अब हमें उसे स्टार्ट करने के लिए धक्का देना पड़ेगा और हमें उसे स्टार्ट करने के लिए कम से कम 1 मीटर पर सेकंड की स्पीड से इस कार को चलाना पड़ेगा। और 1 मीटर पर सेकंड की स्पीड अगर ये कार चलने लगी तो उसका इंजन स्टार्ट हो जाएगा और वो कार ऑटोमेटिकली अपने आप से ही चलने लगेगी, हमें धक्का देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। If one और two persons give a sudden push it hardly starts. कह रहा है कि भाई, अ, मान लो कोई कार है और उस कार को अचानक से दो लोग पीछे से धक्का दे दिए, ठीक है, तो क्या वो का-, कार हिलेगी? नहीं, बहुत कम फर्क पड़ेगा उस पे। बट लेकिन अच्छा एक बात सोचो, a continuous push over some time results in a gradual acceleration of the car to its speed. मान लो कोई कार है, ठीक है, कोई कार है, अ, चलो अच्छा यहां से यहां तक, ठीक है, यहां से यहां तक ध्यान से देखना, कोई कार है, मान लो दिस इज आवर कार, ठीक है, ये हमारा कार है और इस कार पर मान लो दो लोग धक्का दे रहे हैं। कितने लोग? दो लोग इस कार को धक्का दे रहे हैं और मान लो इनने बस धक्का देके हटा लिया अपना हाथ, लगातार धक्का नहीं दे रहे, बस धक्का दिया और हटा लिया, तो शायद ही ये कार स्टार्ट हो। लेकिन, लेकिन अगर हम कंटिन्यूअसली उस कार को पुश करते रहे तो हो सकता है कि उस कार की जो स्पीड है वो धीरे-धीरे बढ़ने लगे और कार 1 मीटर पर सेकेंड तक पहुंच जाए, जिससे उसका इंजन स्टार्ट हो जाए। ठीक है, तो मतलब इससे हमने क्या जाना, हमने इससे क्या जाना, it means that the change of momentum of the car is not only determined by the magnitude of the force but also by the time during which the force is exerted. क्या कह रहा है? कह रहा है कि भाई किसी भी ऑब्जेक्ट का मोमेंटम यानी गति बदलना है तो केवल ताकत ही नहीं लगानी पड़ेगी, बल्कि जब तक हम ताकत लगा रहे हैं, कितने टाइम तक ताकत लगा रहे हैं, इस चीज पर भी मोमेंटम डिपेंड करता है। मतलब मोमेंटम पी, ठीक है, मोमेंटम, मोमेंटम किस चीज पर डिपेंड करता है? Directly proportional to what? Force applied, force upon time. कितने टाइम तक हम ताकत लगा रहे हैं इस चीज पर डिपेंड करता है हमारा मोमेंटम। ठीक है, मान लो हमने एक सेकंड तक ताकत लगाई, मोमेंटम कम होगा, हमने चार सेकंड तक ताकत लगाई, मोमेंटम ज्यादा होगा। वही यहां पर कह रहा है कि भाई अगर हमें किसी ऑब्जेक्ट की मोमेंटम को चेंज करना है तो हम फोर्स तो लगाएंगे ही लगाएंगे, लेकिन अगर हम ज्यादा टाइम तक फोर्स लगाएंगे ना तो मोमेंटम ज्यादा चेंज होगा। तो चेंज ऑफ मोमेंटम डिपेंड करता है फोर्स पर और टाइम पर, जिस टाइम तक हम फोर्स को लगाते हैं। ठीक है, it may then also be concluded that the force necessary It then also be concluded that the force necessary to change the momentum of an object depends on the time rate at which the momentum is changed. वही कह रहा है कि भाई इससे हमें ये चीज पता चलता है कि आ, मान लो आ, जैसे ऑब्जेक्ट है कोई, ये मान लो ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट को तुम धक्का दे रहे हो, इस ऑब्जेक्ट पर जब हम धक्का दे रहे हैं तो कुछ हम फोर्स लगा रहे हैं, बिल्कुल फोर्स लगा रहे हैं। मान लो इस ऑब्जेक्ट को हमने चार सेकेंड तक धक्का देते ही रहे, देते ही रहे, तो क्या होगा, इस ऑब्जेक्ट की जो मोमेंटम होगी वो और बढ़ती जाएगी। हमारा फोर्स भले ना बढ़े, लेकिन अगर हम देर तक अपने फोर्स को अप्लाई करते हैं किसी चीज पर तो उस ऑब्जेक्ट की मोमेंटम बढ़ जाती है। अच्छा, ये एक बहुत कॉमन सा एग्जाम्पल है। क्या एग्जाम्पल है पता है तुम्हें? तुम हथौड़ा ले लो और किसी प्लास्टिक के डिब्बे पर हथौड़े से मारो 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 मारो। अब देखोगे तुम भाई कि तुमने अगर एक बार हथौड़े से इस प्लास्टिक के डिब्बे को मारा तो शायद इस पर कुछ फर्क पड़ा हो, हो सकता है कि भाई पचक गया हो, लेकिन अगर मान लो तुम हथौड़े से मारते रहे मारते रहे मारते रहे मारते रहे तो ये क्या होगा, ये बॉटल एकदम खत्म हो जाएगा, है कि नहीं? मतलब किसी ऑब्जेक्ट का जो मोमेंटम होता है वो किस पर डिपेंड करता है कि भाई किस टाइम तक फोर्स लगाया गया है। ठीक है, हमें इस बॉटल पर ज्यादा फर्क डालना था, इस बॉटल को तोड़ना था, इसलिए हम फोर्स लगातार लगा रहे थे, लगातार लगा रहे थे, लगातार लगा रहे थे। ठीक है, समझ में आया? यही है हमारा second law of motion. Second law of motion क्या कहता है? States that the rate of change of momentum of an object is proportional to the unbalanced force in the direction of force. मतलब कि भाई हमें अगर किसी चीज का मोमेंटम चेंज करना है तो ये डिपेंड करता है कि हम कितनी ताकत लगा रहे हैं और कितने देर तक ताकत लगा रहे हैं in the direction of force. ठीक है, in the direction of force का मतलब क्या होता है कि जिस डायरेक्शन में हम फोर्स लगा रहे हैं उस डायरेक्शन में हम कितने समय तक फोर्स लगा रहे हैं, इस पर डिपेंड करता है हमारा चेंज ऑफ मोमेंटम। ठीक है, अगर मोमेंटम कम चेंज होगा मतलब हमने फोर्स कम लगाया है और कम समय तक लगाया है। अगर मोमेंटम ज्यादा चेंज होगा मतलब हमने फोर्स तो उतना ही लगाया है लेकिन टाइम ज्यादा देर तक लगाया है। ठीक है, इस चीज पर मोमेंटम डिपेंड करता है। चलो तो अब हम डिराइव करेंगे सेकंड लॉ ऑफ मोशन को। Let's get started. Hey dear learners, आप सभी ने कभी ना कभी लैपटॉप या फोन में गेम तो खेला ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल देखा है? ये एक ऐसा बैटल फील्ड होता है जहां पर हजारों लर्नर्स आपके साथ कंपीट कर रहे होंगे एक करोड़ स्कॉलरशिप के लिए और मेरिट सर्टिफिकेट के लिए। भाई ये सब पॉसिबल है, ये सब पॉसिबल है अनअकैडमी के कॉम्बैट में। अनअकैडमी कॉम्बैट है क्या भाई? यहां पर ना अनअकैडमी कॉम्बैट में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स क्वेश्चन फ्रेम करके देते हैं हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में। भाई आपका जो लाइव लीडर बोर्ड होता है वो जनरेट होता रहता है, हर क्वेश्चन के बाद आपका लीडर बोर्ड जनरेट होगा जिससे आपको पता चलेगा कि आप कौन से नंबर पर हो अभी।
इसके अलावा पर्सनलाइज स्कोर रेटिंग से आप अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हो, इवैल्यूएट कर सकते हो। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि भाई आपके पास चांस है जो टॉप परफॉर्मर्स होंगे वो मेरिट सर्टिफिकेट जीत सकते हैं और एक करोड़ तक का स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। बेसिकली अनअकैडमी कॉमेट है क्या, ये एक तरीके का फ्री लाइव टेस्ट है जहां पर क्लास सिक्स टू क्लास ट्वेल्थ के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट से आप इस टेस्ट को दे सकते हो। वैसे इस टेस्ट में थर्टी क्वेश्चंस होंगे, पैंतालीस से साठ मिनट का आपका टाइम होगा। हर संडे क्लास सिक्स टू एट्थ वालों के बच्चों के लिए बारह बजे, हर संडे बारह बजे दोपहर को, क्लास नाइन्थ एंड टेंथ वालों के लिए ग्यारह बजे एंड इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ वालों के लिए एक बजे ये लाइव टेस्ट कंडक्ट होगा। सो, किस चीज का वेट कर रहे हो यार, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी अपने अपने क्लास की। मेरे कोड को यूज करो, पी आर ई एम, ये मेरा कोड है, आप इस कोड को यूज करके फ्री में इस टेस्ट को दे सकते हो। इवन अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करनी हो टेन परसेंट डिस्काउंट में, तो आप हमारे इस कोड को यूज कर सकते हो। Go for it. Mathematical formulation of second law of motion. हम क्या करने वाले हैं इस टॉपिक में? हम इस टॉपिक में मैथमेटिकल फॉर्मूला बनाएंगे। किस चीज का फॉर्मूला बनाएंगे? सेकेंड लॉ of motion का। यानी हम इस वीडियो में सेकेंड लॉ of motion को डिराइव करने वाले हैं। आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई derive second law of motion, तो कैसे डिराइव करोगे वो मैं तुमको बताता हूं। भाई सेकेंड लॉ of motion ना, जो सेकेंड लॉ of motion का हम फॉर्मूला निकालेंगे, वो फॉर्मूला हम क्यों निकाल रहे हैं? ताकि हम फोर्स को कैलकुलेट कर सके। न्यूटन साहब ने सेकेंड लॉ of motion से हमें बता दिया कि अगर हम किसी चीज में ताकत लगा रहे हैं तो कितनी ताकत लगा रहे हैं, इस चीज को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, वो हम फॉर्मूले से सीखेंगे। डेरिवेशन किसको कहते हैं? डेरिवेशन भाई फॉर्मूला बनाने को हम डेरिवेशन कहते हैं। तो अब हम सेकंड लॉ of motion का फॉर्मूला बनाएंगे जिससे हम फोर्स को कैलकुलेट कर सके। ठीक है, आपने जब ये फॉर्मूला बना दिया तो आपका डेरिवेशन कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है डेफिनेशन। ठीक है, डेफिनेशन क्या है सेकंड लॉ of motion की, याद रखना डेरिवेशन कैसे होता है, डेफिनेशन से ही फॉर्मूला डिराइव किया जाता है, डेफिनेशन से ही फॉर्मूला बनाया जाता है। ठीक है, तो डेफिनेशन क्या कहता है, मैंने बताया था, rate of change of momentum is directly proportional to applied force in the direction of force. मतलब भैया कि मोमेंटम किस किस रेट से चेंज हो रही है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, हम कितनी ताकत लगा रहे हैं और ताकत किस डायरेक्शन में लगा रहे हैं, इस चीज का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है rate of change of momentum. ठीक है, तो डेफिनेशन याद रहेगा। कोई भी पूछे सेकंड लॉ of motion का डेफिनेशन क्या है, rate of change of momentum is directly proportional to applied force in the direction of force. ठीक है, चलो अब डिराइव करना सीखते हैं। मान लो एक कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे ये सोफा है, और इसका जो वजन है वो एम के जी है, मास इसका एम है, ठीक है। और इस सोफा को एक लड़का है जो एफ फोर्स लगाकर धक्का दे रहा है, इसने सोफा पर एफ फोर्स लगाया, ठीक है। और जब ये धक्का देना शुरू किया तो इस सोफा की जो वेलोसिटी थी वो u kilometre पर से, u metre पर सेकेंड थी। अब ये लड़का ना लगातार धक्का देते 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 इस सोफा की वेलोसिटी कर देता है v मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और भाई इस बंदे ने ना कितने टाइम तक ये सोफा को फोर्स लगाया, टाइम टी तक फोर्स लगाया, ठीक है। अब आपको क्या निकालना है, अब आपको मोमेंटम निकालना है। पहले मोमेंटम का फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या है, P equal to mass into velocity. तो सबसे पहले हम इनिशियल मोमेंटम निकालेंगे कि शुरुआत में इस ऑब्जेक्ट की मोमेंटम कितना था। तो इनिशियल मोमेंटम इसको हम P1 से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। फाइनल मोमेंटम को हम P2 से डिनोट कर सकते हैं। तो इनिशियल मोमेंटम, मोमेंटम का फॉर्मूला बताया P equal to M into ये वेलोसिटी, ठीक है। तो इनिशियल मोमेंटम में इसका मास तो m ही है और इसकी वेलोसिटी कितनी है, u है। तो मास इंटू वेलोसिटी ये हो गया हमारा इनिशियल मोमेंटम, ठीक है। फाइनल मोमेंटम क्या हो जाएगा, वही formula P equal to mass into velocity, ठीक है। फाइनल वेलोसिटी क्या है, v है, तो इस u के जगह हो जाएगा v, ठीक है। तो हमने निकाल लिया कि इनिशियल मोमेंटम कितना था इस ऑब्जेक्ट का और फाइनल मोमेंटम कितना था इस ऑब्जेक्ट का, ठीक है। अब आपने एक बार इनिशियल मोमेंटम फाइनल मोमेंटम निकाल लिया तो अब आपको निकालना है चेंज इन मोमेंटम, मतलब कितना मोमेंटम चेंज हुआ यहां से यहां तक ले जाने में इस सोफा का मोमेंटम कितना चेंज हुआ ये निकालना है। तो किसी चीज का अगर चेंज निकालना हुआ हमें, फॉर एग्जाम्पल ये दो किलोमीटर पर सेकेंड से चल रही थी, यहां आते आते चार मीटर पर सेकेंड हो गया, तो भाई हमको इसके अंदर का चेंज निकालना है कि कितना चेंज हुआ, तो क्या करेंगे, फोर में से टू माइनस कर देंगे ना। बिल्कुल यही हमें जो फाइनल मोमेंटम है यानी पी टू, पी टू में से माइनस करना है पी वन को, ठीक है, ये हमारा चेंज इन मोमेंटम के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो P two minus P one, अब पी टू क्या है, एम वी, एम वी तो है ना, एम मल्टीप्लाइड वी को हम क्या लिख सकते हैं, एम वी लिख सकते हैं। पी टू हमारा एम वी है और पी वन है हमारा M U, M multiplied U को हम लिख सकते हैं एम यू लिख सकते हैं। तो M V minus M U common हो गया हमारा एम, हमारा चेंज इन मोमेंटम क्या आ गया, चेंज इन मोमेंटम आ गया M multiplied by V minus U. सबसे पहला स्टेप यही होना चाहिए कि आपको चेंज इन मोमेंटम निकालना है। चेंज इन मोमेंटम कैसे निकालोगे, पहले इनिशियल मोमेंटम निकाल लो, फिर फाइनल मोमेंटम निकाल लो, इन दोनों को माइनस कर दो, तुम्हारा चेंज इन मोमेंटम आ जाएगा, ठीक है। अब वापस डेफिनेशन पर चलते हैं। चलो, हमने डेफिनेशन देखा था कि rate of change of momentum is directly proportional to what, applied force in the direction of force, ठीक है। देखो rate of change of momentum को हम कैसे लिखेंगे, rate of change of momentum को हमेशा याद रखना, rate of change of momentum is directly proportional to what, चेंज इन मोमेंटम की जो वैल्यू निकाली थी हमने, देखो फर्क है, ये चेंज इन मोमेंटम है और ये rate of change of momentum है, ठीक है। चेंज इन मोमेंटम मतलब माइनस करके निकाल सकते हैं, rate of change of momentum दूसरा हो गया, हमें यही निकालना है, ठीक है। तो rate of change of momentum is directly proportional to what, change in momentum, change in momentum, change in momentum upon कितने टाइम में ये मोमेंटम चेंज हुआ है। तो चेंज इन मोमेंटम की वैल्यू क्या है, m v minus u, m v minus u हमने लिख दिया और कितने टाइम तक किया ये हो गया t, ठीक है, इतना हमने निकाल लिया। अब भाई जो सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है वो हमें क्या बताता है, ये देखो डायरेक्टली बता रहा है ना कि जो rate of change of momentum है वो अप्लाइड फोर्स के प्रोपोर्शनल होता है। तो भाई हम rate of change of momentum की जगह अप्लाइड फोर्स भी तो लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अप्लाइड फोर्स हमारा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया m v minus u upon T के, ठीक है। अच्छा अब देखो, अब आपको किसी ये प्रोपोर्शनल साइन को अगर आपको हटाना है ना तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्रोपोर्शनल साइन को हटाकर अगर आपको इक्वल टू लगाना है तो आपको एक कांस्टेंट का यूज करना पड़ेगा। मान लो हमने यहां पर कांस्टेंट ले लिया के, ठीक है, उसके बाद क्या हो गया, m v minus u upon T, ठीक है। अच्छा अब एक चीज और देख लेते हैं, F equal to K M A लिख सकते हैं क्या हम? अब तुम बोलोगे कि भैया हमने ए क्यों लिखा, चलो के तो पहले से ही था, मास भी पहले से ही था, ये ए कहां से आया? तो मैं आपको बता दूं कि एक्सेलरेशन का फॉर्मूला ही होता है v minus you यानी change in velocity, final velocity minus initial velocity upon time taken, ये एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है। तो ये फॉर्मूला बन गया ना v minus u upon t, तो इसके जगह हमने डायरेक्टली क्या लिख दिया, हमने लिख दिया एम ए, ठीक है। तो भैया F equal to K M A, अब ये कांस्टेंट है, यहां पर कांस्टेंट को हटाना पड़ेगा। तो एक चीज मान लो कि एक यूनिट ऑफ फोर्स, अगर हम किसी चीज पर वन यूनिट ऑफ फोर्स लगा रहे हैं तो वो वन यूनिट ऑफ फोर्स किसके बराबर होगा, के, ठीक है। और मास किसी चीज का हम ले लेते हैं, मान लो वन के जी, ठीक है, वन के जी ले लेते हैं। और फिर हम किसी चीज का एसेलरेशन, एसेलरेशन भी हम वन ले लेते हैं, और एसेलरेशन का जो यूनिट होता है वो होता है मीटर सेकेंड का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करना है तुम्हें, अब यूनिट ऑफ फोर्स निकालो, वन यूनिट ऑफ फोर्स कितना हो जाएगा, मान लो हम कांस्टेंट को वन मान लेते हैं, तो भाई हमारा one unit of force, one unit, one unit of force हमारा बराबर हो जाएगा किसके, वन केजी मीटर सेकेंड का माइनस टू, इसी के बराबर होगा ना। मतलब हमने क्या निकाला, हमने निकाला कि भाई force is always equal to mass into acceleration. So this is the formula. अब इस फॉर्मूले का यूज करके तुम फोर्स को कैलकुलेट कर सकते हो। अगर किसी ऑब्जेक्ट का तुम्हें मास पता है कि उस ऑब्जेक्ट का वजन कितना है या उस ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन कितना है, अगर ये दोनों चीज तुम्हें पता है ना, तो तुम आसानी से फोर्स को कैलकुलेट कर सकते हो। हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे और जानेंगे कि भाई कैसे हम क्वेश्चंस को कर सकते हैं। तो this is all about the derivation, ये था हमारा डेरिवेशन, ठीक है। अब हम आपको real life example, practical activity करके दिखाएंगे कि हमारा सेकंड लॉ ऑफ मोशन हमारे रियल लाइफ में कैसे काम करता है। हे चैम्प्स, आज के इस Practical वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ मोशन नहीं होता तो हमारी लाइफ कितनी मुश्किल होती, ठीक है। हम बहुत सारी चीजों को नहीं जानते होते, ठीक है। चलो मैं एक आपको एक डे टू डे लाइफ में से एक एग्जांपल देता हूं और मैं बताता हूं कि भाई न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ मोशन का यूज करके हम कैसे फोर्स को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तुमने कैच तो पकड़ा होगा, बिल्कुल पकड़ा होगा। कैच सही तरीके से भी पकड़ा जाता है और गलत तरीके से भी पकड़ा जाता है। सही तरीका क्या है कैच पकड़ने का? जब कभी भी आप क्रिकेट एकेडमी में जाते हो ना, आपका जो कोच होता है वो बताता है कैच कैसे पकड़ते हैं। कैच बॉल ऐसे आती है, थोड़ा सा ऐसे पकड़ने के बाद हाथ को थोड़ा सा पीछे ले जाते हैं। हमारा करेक्ट तरीका यही होता है कैच पकड़ने का। गलत तरीका क्या होता है, हम बचपन में कैसे कैच पकड़ते थे, ऐसे आता था, ऐसे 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 ऐसे, मतलब हाथ ही यहीं पे रहता था, पीछे नहीं जाता था। बॉल आती थी ऐसे ऐसे, बहुत तेज चोट लगती थी मेरे भाई, बहुत तेज लगती थी, ठीक है। तो अब देखा हमने गलत तरीके से कैच पकड़ा, चोट ज्यादा लगी। सही तरीके से कैच पकड़ोगे तो चोट नहीं लगेगी। ऐसा क्यों है? सेकंड लॉ ऑफ मोशन से जानते हैं ऐसा क्यों होता है, ठीक है। चलो पहले हम जानेंगे कि जब गलत तरीके से कैच पकड़ते हैं तो कितना फोर्स लगता है, ठीक है। अच्छा पहले ये बताओ कि फोर्स कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या है? F equal to mass into acceleration, यही तो है ना सेकंड लॉ ऑफ मोशन का फॉर्मूला जिससे हम फोर्स कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मान लेते हैं कि इस बॉल का जो मास है, वजन है, वो लगभग 100 ग्राम है, यानी 0.10 किलोग्राम, ठीक है। और ये बॉल जब शुरुआत में आ रही है तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी, मतलब जब ये बॉल आ रही है तो ये 20 मीटर पर सेकेंड के हिसाब से आ रही है, तो इसका जो इनिशियल वेलोसिटी होगा यानी u, ये हो जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड। फाइनल वेलोसिटी मतलब बॉल किस स्पीड से आई और अब किस स्पीड में है, जीरो, बॉल रुक गई है ना तो जीरो स्पीड है, तो जो इसकी फाइनल वेलोसिटी होगी वो जीरो मीटर पर सेकेंड हो जाएगी, ठीक है। और मान लेते हैं कि अगर हम गलत तरीके से बॉल पकड़ रहे हैं तो बॉल को पकड़ने में टाइम कम लगेगा। क्यों? क्योंकि हाथ पीछे ले जाना टाइम ज्यादा लगता है, केवल ऐसे ही पकड़ेंगे तब तो टाइम कम लगेगा ना। तो मान लो ऐसे कैच पकड़ने में टाइम लगता है हमारा 0.05 सेकेंड। अब फोर्स को कैलकुलेट करते हैं। फोर्स का formula mass into acceleration, mass और एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है final velocity minus initial velocity upon time taken, ठीक है, यही तो फॉर्मूला होता है। फाइनल वेलोसिटी क्या है, जीरो, इनिशियल वेलोसिटी क्या है, 20 मीटर पर सेकेंड। कितना टाइम लगा कैच करने में जब हम गलत तरीके से पकड़ रहे हैं तो 0.0।
फाइव। फोर्स कैलकुलेट करो, जब तुम इसे कैलकुलेट करोगे तो तुम देखोगे कि इसकी वैल्यू आ रही है माइनस फोर्टी और फोर्स का जो यूनिट है न्यूटन, मतलब कितना फोर्स लग रहा है ऐसे कैच करने में, माइनस फोर्टी न्यूटन। माइनस क्यों लगा है? माइनस इसलिए लगा है क्योंकि भाई स्पीड बॉल की घट रही है ना, बॉल ऐसे आई हमने पकड़ ली, स्पीड घट गई, कम हो गई है कि नहीं, इसलिए माइनस हमने लिखा है, रिटार्डिंग स्पीड है ये। तो भाई जब हम बॉल को गलत तरीके से पकड़ते हैं तो माइनस फोर्टी न्यूटन का फोर्स लग रहा है, बहुत ज्यादा फोर्स लग रहा है, इसकी वजह से हमें चोट लगता है। अब हमारा कोच हमें क्यों कहता है कि बॉल को ऐसे पकड़ते हैं, देखो ये भी देख लो। अब हम जब सही तरीके से बॉल को पकड़ते हैं ना तब भी वही फॉर्मूला लगाएंगे फोर्स कैलकुलेट करने में, mass into acceleration, mass 0.10 kilogram, acceleration वही होने वाला है, फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी वही होने वाला है, बस टाइम ज्यादा लग रहा है। ऐसे बॉल को पकड़ के पीछे खींचना मतलब टाइम ज्यादा लग रहा है, मान लेते हैं टाइम लग रहा है दो सेकेंड। अब तुम जब इसको कैलकुलेट करोगे ना तो तुम्हारी वैल्यू कितनी आएगी पता है, माइनस वन न्यूटन। कहां पर ऐसे ऐसे पकड़ने में चोट ज्यादा लग रही थी क्योंकि 40 न्यूटन का फोर्स लग रहा था, ऐसे पकड़ने में चोट कम लगती है क्योंकि केवल वन न्यूटन का फोर्स लग रहा है। ठीक है, तो देख रहे हो सेकेंड लॉ ऑफ मोशन अगर नहीं होता ना, अगर सेकेंड लॉ ऑफ मोशन हमें ये नहीं बताता कि भाई टाइम बढ़ाने से चोट कम लगेगी तो हमें पता ही नहीं होता, हम ऐसे ही पकड़ रहे होते। ठीक है, तो यहां पर हमारा काम करता है second law of motion. So this is all about the practical activity of second law of motion. Let's move to the some numericals of this chapter. Hope you will love this numerical. आगे देखते हैं वीडियो को।
न्यूमेरिकल्स करने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं तुम्हें बताना चाहता था कि भाई जो हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन का इक्वेशन है ना, ये वाला, ये हम डिराइव कर सकते हैं अपने सेकेंड लॉ ऑफ मोशन के फॉर्मूले से। कैसे डिराइव कर सकते हैं ये भी देख लेते हैं। F equal to M A यानी force equal to mass into acceleration, ये हमारा सेकेंड लॉ ऑफ मोशन है, ये आपको पता होना चाहिए। अब सेकेंड लॉ ऑफ मोशन को हम अगर चाहें तो ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना। मान लो हमने ए का पूरा फॉर्मूला लिख दिया, ए का फॉर्मूला होता है v minus u upon t, ये फॉर्मूला मान लो हमने यहां पर लिख दिया ए की जगह पर, तो हमने F equal to mass into acceleration अब भी ये है। ठीक है, हम इसको एक तरीके से और लिख सकते हैं, अगर हम इस t को इधर लाकर मल्टीप्लाई करा दें तो ये फोर्स मल्टीप्लाइड बाय टाइम हो जाएगा और यहां क्या बचेगा, m v m u। ठीक है, तो यही है हमारा फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन का फॉर्मूला। अच्छा, ये इक्वेशन हमें कैसे फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन की याद दिलाता है, पहले ये देख लो। When F equal to zero, हम बिल्कुल भी फोर्स नहीं लगा रहे हैं, बिल्कुल भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहे हैं। एक चीज आपने मान लिया कि हमारा फोर्स जीरो है। एक चीज और आपको सपोज करना है कि v इक्वल टू you है। इस केस में v जितना है उतना ही u है, यानी फाइनल वेलोसिटी और इनिशियल वेलोसिटी दोनों सेम है, गाड़ी यूनिफॉर्म स्पीड से चल रही है। ठीक है, कब तक चलती है, टाइम t तक चलती है। तो देखो अगर v और u इक्वल हो गया, और यहां पर देखो कह रहा है ना कि u is zero, मान लेते हैं u हमारा जीरो है तो v भी तो हमारा जीरो होगा। तो ये जब जीरो हो गया, v और u दोनों जीरो हो गया, तो m में से m माइनस हो जाएगा, कट जाएगा ये, तो कितना बचा, f भी जीरो है, t इक्वल टू जीरो बचा कि नहीं बचा, मतलब कितना टाइम लगा, बिल्कुल टाइम नहीं लगा, मतलब गाड़ी जो है हमारी रेस्ट पर है। जब कभी भी किसी चीज का टाइम जीरो आ जाए तो समझ लेना कि वो जो हमारी गाड़ी है वो क्या है, रेस्ट पर है। तो यही तो कहता है हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, कहता है कि भाई अगर हम एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाएंगे तो वो ऑब्जेक्ट जिस स्टेट में रहेगा वो उसी स्टेट में कंटिन्यू रहेगा, वो अपना स्टेट चेंज नहीं करेगा, रेस्ट से मोशन में नहीं आ जाएगा। ठीक है, so this is all about the, uh, derivation of first law of motion from the formula of second law of motion. Now we will do some numericals from second law of motion. Let's get started. Now first question, a constant force acts on an object of mass F kg for a duration of 2 seconds. It increases the object's velocity from 3 meter second का minus 1 to 7 meter second का minus 1. Find the magnitude of the applied force. Now if the force was applied for a duration of 5 seconds, what would be the final velocity of the object? अच्छा, जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें आपसे फोर्स पूछा है, देखो इस क्वेश्चन में हमसे पूछ क्या क्या रहा है, इस क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है a constant force acts on an object, आपको मैग्नीट्यूड ऑफ अप्लाइड फोर्स, मतलब कितना फोर्स लग रहा है वो जानना है। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है आपको पता होगा, force equal to mass into acceleration. अच्छा, इस केस में मास कहां पर है, मास है हमारा 5 केजी, इस ऑब्जेक्ट का जो वजन है वो है 5 केजी, ठीक है। और एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हम लिख सकते हैं ना, क्या लिख सकते हैं हम, v minus u upon t लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हैं। चलो अब आगे देखते हैं, यहां पर कह रहा है कि भाई it increases the object's velocity from 3 metre second का माइनस वन, मतलब इनिशियल वेलोसिटी जो थी वो कितनी थी, 3 मीटर सेकेंड का माइनस वन, और वो वेलोसिटी बढ़कर हो गई 7 मीटर सेकेंड का माइनस वन, ठीक है। तो अब हम देखते हैं मल्टीप्लाई करके 5, और v हमारा होता है फाइनल वेलोसिटी यानी 7, u होता है हमारा इनिशियल वेलोसिटी यानी 3, टाइम कितना लगा है, देखो यहाँ पर टाइम कह रहा है कि 2 सेकेंड लगा है ना, तो 2। अब देखो इसको कैलकुलेट करते देखते हैं कितना फोर्स आ रहा है, ठीक है। 5 मल्टीप्लाइड बाई 7 में से 3 गए 4 अपॉन 2, यानी, अ, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और 20 divided by 2 equal to 10 newton आ रहा है। कितना आ रहा है, 10 न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया जा रहा है जब गाड़ी अपनी स्पीड 3 मीटर सेकेंड से बढ़ाकर 7 मीटर सेकेंड का माइनस वन कर लेती है, ठीक है। तो ये तो हमने जान लिया। अब एक क्वेश्चन और पूछा है, क्या पूछा है कि if the force was applied for a duration of 5 second what would be the final velocity of the object. अब इस केस में जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें हमें इसने क्या दे दिया है, हमें फाइनल वेलोसिटी पता करनी है। टाइम ड्यूरेशन दिया है, हमें फाइनल वेलोसिटी पता करनी है कि भाई कोई जो गाड़ी है वो कितने वेलोसिटी से चल रही है, उसका फाइनल वेलोसिटी क्या है, ठीक है। तो फाइनल वेलोसिटी कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, वो force equal to mass.
V minus U upon T. ये हमारा सिंपल सा फॉर्मूला है, force equal to mass into acceleration, वही फार्मूला है, ठीक है। अब हम इसको t को इधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा F मल्टीप्लाइड बाई T, ठीक है, और m को नीचे ले आएंगे, क्यों? क्योंकि जो चीज मल्टीप्लाई में होती है वो इधर आकर डिवाइड में हो जाती है, equal to V minus U, ठीक है, यही तो है ना। अच्छा एक और चीज देखते हैं अब। अब हम इस v, v यानी फाइनल वेलोसिटी निकालनी है तो इनिशियल वेलोसिटी को उस तरफ ले जाओ, तो ये हमारा पूरा फॉर्मूला हो जाएगा v equal to u plus F T upon m। अब तुम यहाँ पर जितना भी इसका वैल्यू दिया गया है, क्या वैल्यू दिया गया है, इनिशियल वेलोसिटी की क्या वैल्यू है, इनिशियल वेलोसिटी की वैल्यू what क्या है, इनिशियल वेलोसिटी 3, ठीक है, तो इनिशियल वेलोसिटी की वैल्यू हमने लिख दी 3 प्लस फोर्स हमने कितना निकाला 10 न्यूटन, ठीक है, टाइम हमारे पास कितना है इस समय 5 सेकेंड का, तो 5, ठीक है, और अपॉन मास, मास कितना है, मास भी हमारा 5 है, तो ये टोटल कितना हो गया 3 प्लस ये टेन फाइव ज़ा फिफ्टी और फाइव डिवाइडेड बाई फिफ्टी हो गया हमारा ten equal to ten plus three हो गया हमारा थर्टीन न्यूटन का, सॉरी थर्टीन न्यूटन नहीं, थर्टीन मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से हमारी ये जो गाड़ी है, ये देखो क्या पूछा है लास्ट में, लास्ट में पूछा है कि भाई अगर हम गाड़ी को पाँच सेकंड तक चलाते हैं, यहाँ पर हम सिर्फ दो सेकंड तक चला रहे थे, अगर हम गाड़ी को पाँच सेकंड तक चलाते हैं तो उसकी फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी। तो फाइनल वेलोसिटी का फार्मूला होता है v, ठीक है, तो v, अ, हमने अकेले रखा और बाकी सबको इधर भेज दिया, तो ये इन सब की वैल्यू हमें पता थी, u की वैल्यू पता थी रख दिया, f की पता थी, t की पता थी, m की पता थी, और कैलकुलेट कर दिया थर्टीन मीटर सेकेंड हमारा फाइनल वेलोसिटी होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू बोल रहा है कि which would require a greater force. अब आपको कैलकुलेट क्या करना है, आपको ये पता लगाना है कि भाई किस चीज में फोर्स ज्यादा लग रहा है। एक दो किलो का वजन है और उसको पांच मीटर सेकेंड, पांच मीटर सेकेंड का माइनस टू, ये एसिलरेशन का यूनिट है, मतलब एसिलरेशन यहां पर बताया जा रहा है। तो कह रहा है कि भाई एक ऑब्जेक्ट है जिसका वजन टू के जी है, उसको एसिलरेट करना है तुम्हें फाइव मीटर सेकेंड के स्क्वायर से, और एक चार किलो का ऑब्जेक्ट है उसको तुम्हें एसिलरेट करना है टू मीटर सेकेंड के स्क्वायर से। अब आपको पता करना है कि कौन सा फोर्स ग्रेटर है। तो पहले निकालते हैं, पहले केस में, फर्स्ट केस में फोर्स निकालते हैं, force equal to mass into acceleration, ठीक है। तो पहले केस में मास कितना है, टू के जी है, और एसिलरेशन कितना है, फाइव है, तो फाइव टू ज़ा टेन न्यूटन, ठीक है। तो हमारा जो एफ वन है, जो हमारा सबसे पहला फोर्स है, वो आता है टेन न्यूटन। अच्छा, दूसरा फोर्स भी देख लेते हैं। दूसरे केस में भी यही फॉर्मूला लगेगा, मास इंटू एसिलरेशन, ठीक है। मास कितना है इसका इस बार, चार किलो है, और मल्टीप्लाई कर लेते हैं टू से, तो फोर टू ज़ा एट न्यूटन का फोर्स आ रहा है हमारे एफ टू में। तो अब बताओ कौन सा ज्यादा बड़ा है, बिल्कुल F one is greater than F यही आपको बताना था, ठीक है। So this is all about the numericals of this chapter. ऐसे ही बहुत सारे वैरायटी के क्वेश्चंस आपके एनसीईआरटी की बुक में दिए गए हैं, आप वहां से रेफर कर सकते हो। और अगर if there is any doubt ना, तो I I can make you a separate video for these numericals. And, uh, आसान है यार, ऐसा नहीं है, आप फॉर्मूले का यूज करो, थोड़ा बहुत लॉजिक लगाना होता है, हो जाता है। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक वीडियो को शेयर करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।